नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आप लोगों का channel how can I help you में। तो मैं कृष्णा घोष और आज इस वीडियो में आप लोग के साथ बात करने वाला हूँ B.Tech और Diploma में डिफरेंस क्या रहता है। B.Tech या बीई बोलिए या Diploma, मतलब polytechnic या Diploma Engineering, जो ऑल ओवर इंडिया में आपको अवेलेबल होगा B.Tech और Diploma. अगर आप एक टेक्निकल स्टूडेंट है तो आपको इस चीज के बारे में जानकारी रखना बहुत ही जरूरी है। तो वीडियो को एंड तक देखिए और अगर आप Engineering करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो देखिए, फर्स्ट हम लोग बात करते हैं, कुछ चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है कोई भी एडुकेशन को करते टाइम या करने से पहले, एडमिशन लेने से पहले। कोई भी एडुकेशन सिस्टम, कोई भी कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको तीन चीजों को ध्यान में रखना जरूरी है। आपको फर्स्ट क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखना है, वहां पे क्या फीस स्ट्रक्चर रहेगा, कितना ड्यूरेशन का कोर्स है ये, और आपको जो भी पढ़ाई आप कर रहे हैं उस पढ़ाई को करने के बाद आपको किस टाइप का जॉब मिल सकता है। देखिए, मैं एक चीज आपको क्लियरली यहाँ पे बताता हूँ, हम लोग जो भी पढ़ाई करते हैं एक ही हम लोग का मोटिव रहता है, हम लोग को अपना जिंदगी में एस्टेब्लिश होना है। कम टाइम में सबसे ज्यादा हम लोग को एस्टेब्लिश होना है, अपने आप को सक्सेसफुल बनाना है। तो देखिए, जो Engineering है, अभी Engineering का सिचुएशन बहुत ही खराब हो रहा है क्योंकि घर घर में अभी इंजीनियर बैठा हुआ मिल रहा है, मगर ये बैठा होने के चलते भी एक रीजन है जिसके चलते इंजीनियर जॉबलेस का क्वांटिटी बढ़ रहा है। तो हम लोग फर्स्ट इसमें उतना डेप्थ में जाने के बाद भी हम लोग देखेंगे B.Tech क्या होता है और Diploma क्या होता है। देखिए, ध्यान से देखिए, फर्स्ट हम लोग ड्यूरेशन में बात करते हैं। फर्स्ट मुझे कहना चाहिए था eligibility criteria. Eligibility criteria means क्या आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए। तो B.Tech अगर आप करना चाहते हैं तो आपको जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा ये रहेगा बेसिकली टेन प्लस टू आपको साइंस पास करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आप साइंस स्ट्रीम को लेकर टेन प्लस टू पास करते हैं, इसके बाद आप B.Tech कर सकते हैं। और एक B.Tech करने का रास्ता होता है, ये हो गया Diploma के बाद भी आप B.Tech कर सकते हैं, Diploma या बीएससी के बाद, आफ्टर बीएससी और Diploma, मतलब Diploma Diploma या polytechnic, Diploma या polytechnic के बाद भी आपका B.Tech किया जा सकता है, मगर तब बेसिकली और ड्यूरेशन क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फर्स्ट बता दिया, अब बताएंगे ड्यूरेशन। B.Tech जो कोर्स रहता है ये हो गया आपका चार साल का कोर्स। दूसरी तरफ Diploma अगर देखा जाए तो Diploma का कोर्स हो गया तीन साल का, ओनली थ्री इयर्स इसका ड्यूरेशन रहता है। और यहाँ पे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, टेंथ पास आपको करना पड़ेगा Diploma, मतलब polytechnic करने के लिए आपको टेंथ पास होना पड़ेगा। नेक्स्ट आपका फीस स्ट्रक्चर। देखिए, कोई भी पढ़ाई जब हम लोग करने जाते हैं तो एक चीज हम लोग को ध्यान में रखना पड़ेगा, हम लोग का जो भी जो भी फीस हम लोग को देगा, जो भी फाइनेंशियल कंडीशन रहेगा, हम लोग का फैमिली से क्या इसको कैरी कर पाएगा, ये चीज ध्यान में रखने के बाद ही हम लोग कोई भी पढ़ाई में एंटर लेते हैं या एडमिशन लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए, Btech का जो फीस स्ट्रक्चर रहता है, Btech का फीस स्ट्रक्चर बहुत ही हाई रहता है। मिनिमम अगर आप बात कीजिएगा, मैं बंगाल से हूँ, बंगाल या आउट ऑफ बंगाल का भी कोई भी कॉलेज अगर आप देखा जाए तो मिनिमम इसका fees structure four point five lakhs हो गया। मैं मिनिमम का बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम आपका बहुत हाई तक होता है। देखिए पंद्रह से पच्चीस लाख तक का भी इसका फीस स्ट्रक्चर पहुंच जाता है, मगर ये डिपेंड करता है कौन सा कॉलेज, कौन सा यूनिवर्सिटी के अंदर आप अपना Btech कर रहे हैं। दूसरी तरफ यहाँ पे अगर आप Diploma का बात करते हैं तो Diploma में अगर आपको गवर्नमेंट Engineering कॉलेज में, मतलब गवर्नमेंट polytechnic कॉलेज में आपको मौका मिल जाता है। दूसरी तरफ Btech का भी सेम है, फीस स्ट्रक्चर बहुत ही कम हो जाता है। मगर मैं यहाँ पे देखिए गवर्नमेंट कॉलेज में तो हर किसी को चांस नहीं मिलता है, तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है प्राइवेट कॉलेज में कितना फीस स्ट्रक्चर रहता है। मिनिमम Diploma में देखिए एक लाख से डेढ़ लाख के अंदर आपका Diploma Engineering जो होता है ये आपको कंप्लीट हो जाता है। लास्ट हम लोग यहाँ पे जान लिए duration, fees structure, eligibility criteria. तो मैंने पहले ही क्या बताया था आपको, कोई भी पढ़ाई करने के बाद किस टाइप का जॉब मिल सकता है, आपको ये चीज तो जानना बहुत ही जरूरी है। क्योंकि देखिए कोई भी पढ़ाई आप करते हैं, Diploma हो या चाहे B.Tech हो, उसको करने के बाद तो आपको जॉब पाना चाहिए। जॉब अगर आपको नहीं मिलता है तो आप क्यों पढ़ाई कीजिएगा। तो देखिए मैं यहाँ पे दोनों का, अगर आप Diploma करते हैं तो आपके लिए जॉब का जो स्कोप है बहुत ज्यादा हो जाता है, क्योंकि Diploma का सैलरी स्ट्रक्चर कम रहता है। तो इस हिसाब से मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि हमेशा ही कम रहता है, एक लेवल तक कम रहता है, एक लेवल के बाद आप लोग हाई रहते हैं। और एक चीज, एक Diploma इंजीनियर हर जगह में अप्लाई नहीं कर सकता है, मगर एक ग्रेजुएट इंजीनियर हर एक जगह में अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारा ऐसा जगह होता है जहां पे एक Diploma होल्डर अप्लाई नहीं कर सकता है, मगर एक Diploma होल्डर अपना Diploma कंप्लीट करने के बाद बहुत आसानी से जॉब मिल सकता है। और दूसरी तरफ B.Tech करने के बाद जॉब मिलना थोड़ा सा मुश्किल होता है, मगर जो सैलरी पैकेज रहता है ये अगर कंपेयर किया जाए तो एक Diploma होल्डर से एक B.Tech होल्डर को सैलरी पैकेज थोड़ा हाई में मिलता है। और एक चीज देखिए, आपको कम टाइम में आपका फैमिली के साइड में रहना है, फैमिली के पास आपको फाइनेंशियल सपोर्ट देना है, तो आपको Diploma करना चाहिए। Diploma करने के बाद भी अगर आप चाहे B.Tech करना तो आप कर सकते हैं। कैसे करना है, आपको lateral_entry के थ्रू एडमिशन लिया जाता है। जहां पे B.Tech तो बेसिकली चार साल का हो गया, मगर आप Diploma मतलब polytechnic अगर कंप्लीट करके रखते हैं तो इस केसेस में आपको तीन साल में आपका B.Tech कंप्लीट कर सकते हैं। तो देखिए ये था कुछ डिटेल्स Diploma और B.Tech के बारे में और जो भी डिफरेंस था इस डिफरेंस के बारे में। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग, जो सब लोग इस वीडियो को देखे, आप लोग के मन में जो भी सवाल था ये चीज अभी क्लियर हो गया होगा। तो वीडियो को अगर पसंद आए तो जरूर एक लाइक कर दीजिएगा, और जो सभी लोग इस चैनल का वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जाइएगा। और इस वीडियो को अगर आप लोग लाइक कीजिएगा तो मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी ज्यादा वीडियो, इसी तरह का वीडियो आप लोगों के पास पहुंचाने के।